doreamon में ये कौन सा कैरेक्टर था जिसकी वजह से लोग इसका यह एपिसोड देख ही नहीं पा रहे थे? निंजा हथौड़ी ने इस कैरेक्टर के साथ ऐसा क्या किया कि इसे हमेशा के लिए निकालना पड़ा। और shinchan में आप जो इस रेयर कैरेक्टर को देखते हो जिसका नाम शिंको है, इसका इतना काला सच जानने के बाद आपका इसे देखने का पूरा नजरिया ही बदलने वाला है। भाई वीडियो को तीन गिनने से पहले चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर देना। एक, दो और तीन। आपने कर दिया तो स्टार्ट करते हैं। Number one, Ninja Hattori. Ninja Hattori हमारे बचपन का सबसे ज्यादा फेमस anime था। ये इंडिया में इतना ज्यादा फेमस हो गया था कि इसे इंडिया वालों ने खरीद लिया था। लेकिन इस वीडियो में हम इस चीज की नहीं बल्कि एक मिस्टीरियस लड़की की बात करने वाले हैं जिसे बहुत कम लोग जानते होंगे। आप सभी सोनम को तो जानते ही होंगे, जो कि एक फीमेल निंजा होती है हथौड़ी के गाँव ईगा से, जिसे पहले सीजन में तो दिखाया गया था लेकिन उसके बाद इसे गायब भी कर दिया गया। लेकिन क्या आप जानते हो हथौड़ी शो में एक और फीमेल निंजा थी जिसका नाम था योही, जो असल में निंजा हथौड़ी के विलन थी। लेकिन कैसे? इस निंजा के इस एपिसोड को जापान में meet the female ninja of Koga के नाम से ब्रॉडकास्ट किया गया था, जिसकी स्टोरी कुछ ऐसे स्टार्ट होती है। एक रात एक लंबी हाइट की फीमेल निंजा काफी घरों को इधर उधर ढूंढ रही होती है और जैसे कि आप जानते हो ये भी कोगा क्लैन से है और अमारा भी कोगा क्लैन से, तो ये लड़की उसी का घर ढूंढ रही होती है। लेकिन इसके साथ एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम ये होती है कि इसे भूलने की बीमारी होती है। इसी वजह से इसके पास मैप होते हुए भी ये अमारा के घर के सामने से बार बार गुजरती है, लेकिन उसे वो हर बार भूल ही जाती है। लेकिन अमारा का बिल्ला उसे देख चुका होता है कि कोई तो निंजा है, लेकिन वो उस पर ज्यादा गौर नहीं देता। लेकिन एक दिन कियो मार्केट जा रहा होता है तो ऐसे यूं ही कियो को देख लेती है और उसके माथे पर लगा निंजा स्टार देखकर समझ जाती है कि ये बिल्ला अमारा का ही है, जिसे वो पकड़ लेती है और उसे अमारा के पास जाने को कहती है। और बहुत देर बाद वो उसे अमारा के पास ले जाता है, लेकिन अमारा उस लड़की को देखते ही शॉक हो जाता है। तभी कियो पूछता है कि क्या हुआ बॉस? तब अमारा बताता है कि ये कोगा क्लैन की बेस्ट निंजा थी और अमारा की सीनियर भी थी। इतने में वो लड़की कहती है कि वो अमारा की हेल्प करने आई है निंजा हथौड़ी को हराने के लिए। हालांकि एंड ऑफ the story में कुछ और ही हो जाता है। लड़ाई के लिए वो कियो के थ्रू हथौड़ी को चैलेंज करती है और जगह बताती है, तो हथौड़ी वहां पर आ जाता है और आकर उसका वेट करने लग जाता है, लेकिन वो नहीं आती है क्योंकि वो एड्रेस ही भूल जाती है। अगले दिन यूही हथौड़ी को अमारा की छत पर लड़ने के लिए चैलेंज करती है और लड़ते हुए वो छत से गिरने लग जाती है, लेकिन हमारा हीरो ऐसा कैसे होने देता, वो उसे बचा लेता है। ये देखकर फिर क्या था, वो छत से तो नहीं लेकिन हमारे हीरो के प्यार में गिर जाती है। लेकिन वो एक कोगा निंजा है और जैसे कि आप सब जानते हो कि दोनों क्लैंस में छत्तीस का आंकड़ा रहता है, इसी वजह से वो अपने गांव लौट जाती है। Number two, Doraemon. Doraemon की एक मूवी आई थी जिसका नाम था Doraemon Nobita's Fantastical Three Musketeers, जिसकी स्टोरी ये है कि नोबिता हमेशा की तरह रियल वर्ल्ड में कुछ अच्छा नहीं कर पाता, इसलिए वो फैंटेसी वर्ल्ड में एक हीरो बनने की सोचता है, जिसके लिए डोरेमोन उसे एक ड्रीम मशीन देता है, लेकिन उसमें उसे एक डार्क एनिमी से उस वर्ल्ड को बचाना होता है, जिसका एक ऐसा कैरेक्टर था जिसके इरादे किसी साइकोपैथ से कम नहीं थे, जिसका नाम था तोरीहो। एक बर्ड जैसा दिखने वाला ये कैरेक्टर था जो दिखने में बहुत क्रीपी सा लगता था। तोरीहो डोरेमोन के थ्री मस्किटर्स का सेकंड विलन था। ये ओडोरेमोस के चेलों में से एक था जिसका काम नोबिता और उसकी गैंग की जासूसी करके अपने मास्टर को बताना था। लेकिन ऐसा सीधा बताया नहीं गया क्योंकि तोरिहो एक बहुत ही मिस्टीरियस कैरेक्टर था जिसके और डिटेल में आगे आपको पता चलेगा। तोरिहो की दो फॉर्म थी, जिसमें से एक थी बर्ड, जिसमें वो एक बर्ड की तरह दिखता था, जिसकी सेकंड बड़ी व्हाइट आंखें और एक बड़ी सी नोज थी और उसके ऊपर से थी एक क्रीपी सी स्माइल जिसे कैरेक्टर सच में बहुत डरावना लगता था। जिसके बाद वो हमें एक बुढ़े जैसा भी दिखाई देता था जिसने एक फेक पिंक बियर्ड शर्ट और शार्प हैट लगाई थी जो कि एक विजर्ड की टोपी लग रही थी। जिसके बाद ये मूवी के एंड में एक रोबोट की तरह दिखाई दिया था जो मे बी इसका असली रूप था। ये चिड़िया बहुत ही चालाक और मैनिपुलेटिव किस्म की चिड़िया थी जो हमेशा ही अपने मुंह पर एक बड़ी सी मुस्कान रखती थी। तोरिहो दूसरा एक ऐसा कैरेक्टर है जिसने डोरेमोन की पॉकेट चुराने की कोशिश की है, जबकि पहला था कासिम जो डोरेमोन नाइट्स मूवी में था। तोरिहो को इसलिए भी मिस्टीरियस माना जाता है क्योंकि तोरिहो एक ऐसा विलेन था मिस्किटस मूवी में जो मरा नहीं था एंड तक भी। नंबर थ्री, shinchan अपने आप में ही एक बहुत ही अतरंगी कैरेक्टर है। अब चाहे आप उसके बेहुदा डांस ले लो या फिर उसकी हरकतों को, इन सब चीजों की वजह से इंडिया में shinchan बहुत पॉपुलर है। साथ ही पॉपुलर हुआ एक और कैरेक्टर जिसका नाम था शिंको चैन, जो shinchan का सबसे ज्यादा मिस्टीरियस कैरेक्टर है जिसके बारे में बहुत सारे लोगों को बहुत कम जानकारी है। लेकिन आज मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा कि आखिर ये लड़की shinchan की बेटी है या फिर बहन या फिर कोई और। जिन्हें नहीं पता उन्हें बता दूं, शिनको चैन पांच साल की एक ऐसी लड़की है जो फ्यूचर से आई है पास्ट में कुछ सही करने के लिए, जो शायद उसी ने पहले खराब किया था। शिनको बहुत हद तक shinchan से मिलती है और देखने में बाल, फेस स्ट्रक्चर काफी हद तक shinchan की तरह ही है, लेकिन देखने में थोड़ी डरावनी लगती है shinchan से, लेकिन पर्सनैलिटी में उल्टी है बिल्कुल shinchan की, क्योंकि shinchan तो है अपना उस टाइप का लड़का, लेकिन शिनको बहुत हमदर्दी रखती है और दूसरों को अच्छाई भी दिखाती है। इसलिए काफी फैंस कहते हैं कि ये लड़की ओल्ड हिमावारी है जो shinchan की छोटी बहन है जो फ्यूचर से वापस पास्ट में आई है। लेकिन ये थोड़ी बावली सी थ्योरी है जिसका कोई सर पैर नहीं है, इसलिए पकड़ में नहीं आती है, इसलिए हम इस पर ध्यान नहीं देंगे। नेक्स्ट थ्योरी हमारी थोड़ी लॉजिकल बात कहती है, इसके अकॉर्डिंग shinchan और कोई नहीं बल्कि shinchan और इसकी फियांसी तमीको की ही बेटी है। शिनको के नाम को भी अगर आप देखोगे तो शिन लिया गया है shinchan से, और को को लिया गया है तमीको के लास्ट से, जो इन दोनों की मैरिज भी दिखाता है, और शिनको को shinchan की बेटी का स्टेटस भी काफी हद तक दे देता है। इसके साथ ही मूवी में शिनको दो दो बार दो तीन शीरो पप्पी के साथ नजर आती है जो शीरो के बच्चे हो सकते हैं। लेकिन इसकी मिस्टीरियस बात यह है कि शिनको एक ऐसी टाइम मशीन से आती है जिसके आने पर बादल आते हैं। कुछ लोगों का मानना है कि शिनको को उसके बर्थ के टाइम पर चेंज कर दिया गया था, जिसका सच जानने के लिए वो पास्ट में आई है। लेकिन ये भी बस फैन का अंदाजा है क्योंकि इसके क्रिएटर को बस हाइप के लिए कोई कॉन्क्रीट इन्फॉर्मेशन नहीं दे रहे हैं। वैसे आपको शिनको क्या लगती है, shinchan की बेटी या बहन? कमेंट सेक्शन में अपनी थियरी जरूर बताना, जिसकी थियरी सबसे बेस्ट लगेगी उसे मैं हार दूंगा और कमेंट को भी पिन करूंगा। नंबर फोर, डोरेमोन और परमैन का एक ऐसा राज है जो आपको आज तक किसी ने नहीं बताया होगा। डोरेमोन और परमैन दोनों ही अपने टाइम के बहुत फेमस cartoon थे, ये बात आपको पता ही होगी। हैरानी की बात ये होगी कि ये दोनों cartoon एक ही यूनिवर्स में एग्जिस्ट करते हैं, जैसे एवेंजर्स एक ही यूनिवर्स में है सारे, लेकिन डोरेमोन का एक एपिसोड है जो इन anime को आपस में बहुत ही अच्छी तरह कनेक्ट करता है और जिन लोगों को नहीं पता उन लोगों के दिमाग में बहुत सारे सवाल भी खड़े कर देता है। वेल टेंशन नहीं लेने का क्योंकि मैं हूं ना। डोरेमोन का एक अजीब नाम का एपिसोड था जिसका नाम था water scoop, Nobita and the secret date, जिसमें सीक्रेट डेट जैसा तो कुछ भी नहीं था लेकिन उससे भी कुछ कहीं ज्यादा था। नोबिता अपने ऊपर डोरेमोन के गैजेट नोटिसेबल लाइट को अपने ऊपर मार लेता है, जिसकी वजह से वो पूरे जापान में फेमस हो जाता है और लोग उसके पीछे ही पड़ जाते हैं, जिससे वो बहुत ज्यादा परेशान हो जाता है और वो भागने लगता है। लेकिन भागते हुए वो एक कार के आगे आ जाता है। उसका एक्सीडेंट तो नहीं होता लेकिन उस कार को सुमीरे चला रही होती है। जो लोग अभी तक सुमीरे को नहीं जानते वीडियो को आराम से देखो, सब पता चल जाएगा। सुमीरे खुद पहले से ही बहुत फेमस थी क्योंकि वो एक एक्ट्रेस थी, इसलिए उसके ऊपर नोबिता की लाइट का असर नहीं होता, इसलिए वो नोबिता की हेल्प करती है अपने कार में बिठाकर, जिसके बाद वो छुप कर ही अपने फेवरेट स्नैक खाते हैं और जैसे ही सुमीरे अपने ग्लासेस उतारते हैं तो दो लड़की उन्हें पहचान लेती है। तभी सुमीरे नोबिता को लेकर एक खाली बीच पर चली जाती है जहां उन्हें कोई डिस्टर्ब नहीं करता और वहां पहुंचने के बाद नोबिता सुमीरे से पूछता है कि तुम्हारा फेवरेट इंसान कौन है। तभी सुमीरे अपने लॉकेट खोलती है और नोबिता को एक लड़की की फोटो दिखाती है। ये और कोई नहीं मित्सुओ सुवा होता है, परमैन का मेन कैरेक्टर। इसके बाद सुमीरे कहती है कि वो कहीं चला गया और अब तक नहीं लौटा और जिसने परमैन का लास्ट एपिसोड देखा है उन्हें पता ही होगा कि मित्सुओ को बर्डमैन अपने साथ ले गए थे ट्रेनिंग के लिए, जिसके बाद परमैन अभी तक नहीं लौटा। नंबर फाइव, कार्टून नेटवर्क पर एक ऐसा शो आता था जिसे मैं आज तक भुला नहीं पाया हूँ। उसके जैसी मस्त और क्रेजीनेस चीजें शायद ही कोई और ने किया होगा। इस शो में एक बिली नाम का मस्तीखोर कैरेक्टर होता है और साथ ही होती है मैंडी, बहुत ही रूड और सड़ू मुंह वाली, जिसके बारे में आपने कभी नहीं सोचा होगा कि आखिर वो ऐसी क्यों है और इसके लास्ट में मेन कैरेक्टर हड्डी के साथ क्या रिश्ता है, तो उसके बारे में आप जानकर शॉक हो जाओगे। वैसे तो हड्डी एक कॉन्ट्रैक्ट की वजह से इन दोनों के साथ हमेशा के लिए बंधा गया है। बात करें अगर मैंडी की तो उसे इतना ज्यादा कोल्ड हार्टेड दिखाया गया है कि वो अपने बचपन में भी हंसी नहीं थी। इतना ही नहीं, वो अपनी माँ के पेट में भी काफी उदास ही लग रही थी। मैंडी एक इंटेलिजेंट लड़की थी, इसलिए वो अपने आप को सबसे सुपीरियर समझती थी और वो ऐसे ही बिहेव करती। बात करें अगर बिली के साथ मैंडी के रिलेशन की तो वो बेस्ट फ्रेंड थे, लेकिन मैंडी हमेशा बिली को एक सर्वेंट की तरह ट्रीट करती थी। मैंडी हमेशा बिली को अपने काम के हिसाब से इस्तेमाल करती थी। हालांकि हड्डी भी मैंडी का सर्वेंट था, लेकिन हड्डी बिली की तरह नहीं था। वो कभी कभी मैंडी के सामने अपनी बात रख देता था। लेकिन मैंडी का ऐसा होने के क्या रीजन हो सकते हैं? सबसे पहले तो ये माना जाता है कि मैंडी बहुत ज्यादा इंटेलिजेंट थी और उसमें पेशेंस भी बहुत कम था, जिसकी वजह से वो उन लोगों से सीधा मुंह पे बात नहीं करती थी जो उसके स्टैंडर्ड के नहीं होते थे। और ऐसा भी हो सकता है कि उसके पास्ट में परवरिश के टाइम पर कुछ ऐसे इंसिडेंट हुए हों जिसकी वजह से वो ऐसी बन गई। बात कुछ भी हो लेकिन उसका मुंह तोड़ जवाब देना और सार्केज्म शो में जान डाल देता है। लेकिन क्या आप जानते हो इसकी एंडिंग कितनी डार्क होती है? शो के एंड में बिल्ली की डेथ हो जाती है और मैंडी हड्डी से शादी कर लेती है। Number six, Dexter's Laboratory. Cartoon Network के शोज तो वैसे तो सबसे डार्क शोज थे, लेकिन ये कैरेक्टर को इस लिस्ट में जरूर रखना चाहिए क्योंकि ये हमें एक ही बार देखने को मिला है। और सबसे अजीब बात तो ये है कि इसका कोई नाम ही नहीं था, इसे बस क्रीपी आइड गर्ल के नाम से जाना जाता था। और जैसा कि आप इसे पेट से बनाए नाम से समझ गए होंगे कि इसकी आंख कितनी ज्यादा बड़ी है और डरावनी थी, जो अपनी आंखों से ही डेक्स्टर को हमेशा डराती रहती थी। इस शो में आई आई नाम से एक एपिसोड था जिसमें डेक्स्टर इस बड़ी सी छोटी बच्ची को उसका स्टफ बनी लौटाता, जिसके बाद ये लड़की डेक्स्टर को मानो पीछे ही पड़ जाती है, जैसे वेताल विक्रम के पीछे पड़ जाता है। डेक्स्टर जहां भी जाता है ये लड़की हर जगह उसका पीछा ही करती है। वैसे तो ये शो थोड़ा बहुत डार्क होता है, लेकिन ये लड़की इस शो की सबसे ज्यादा मिस्टीरियस लड़की और सबसे ज्यादा डिस्टर्बिंग थी। इस कैरेक्टर के सहारे इस शो में दिखाया गया है कि किसी से ऑब्सेस होना कैसा होता है, किसी के पीछे पड़े रहने पर कैसा फील होता है, और सबसे मेन चीज अगर आपकी थोड़ी भी प्राइवेसी ना मिले तो वो कैसा होता है। भाई ये तो आपको पता चल गया, पर क्या आपको ये पता था कि ये कौन सा देश है जहां बच्चों को दूध की पैकेट की तरह स्कूल लेकर जाया जाता है? चाइना में फिफ्थ क्लास के बाद लिखने के लिए ऐसी क्या चीज दी जाती है जिसके बाद आप स्कूल जाना ही छोड़ दोगे? वो कौन सी चीज है इस वीडियो में पता चलेगी। तो इस वीडियो को अभी दबा के देखो यार, बहुत मजेदार है। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर देना। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।